पतंग की दुनिया में इसे कहते हैं प्लांतुलू या फिर फुन्तुलू आप चाहे इसे जो कहिए ये पतंग के किस काम आता है ये आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा तो चलिए वीडियो को शुरू करें तो फ्रेंड्स पहले में बता दूं ये पुलांतुलू या फुरून्तुल जो भी आप कह लीजिये आपका जो भी समझ में नहीं है यह होता किस काम में आता है अगर आप घर में उडाते हैं, छासे उडाते हैं, फिर की नहीं खरीते हैं, थोड़ी दिल लाते हैं, तो आप इस तरह का साइस का कागस काट लेंगे, किसी भी पेपर काट लेंगे, कॉपी में से वो आपका काम चल जाएगा, तो ये किस काम आता है, ये मैं आपको पहले बत करने जाती हैं तो आप ने देखा होगा वो पतिivering जब लंबे करके जाते हैं सो चक्कर नहीं लेती हैं आप जब तक मुठहाँ बनाते हैं या मुद्धा राप में बहार कहो तो हम खीचेंगे या खड़ा खीचेंगे जब तक गद्धा पढ़ जाब या फिर आप उपर से लड़ा रहे होते हैं और जब गद्धा रखते हैं पता सलता आप मुठ्धा बलटना है और आपका पतंग चकरी नहीं लेरी धीरे धीरे उठा बलटना जब तक न लिपो हो गए हैं यह आप देख सकते हैं कितनी तो ऐसी पतंगे या फिर जो बहुत भारी पतंगे हो जाती है लेकिन बहुत दिन बाल उलाई है तो वो धीरे धीरे ऐसे ऐसे चक्कल लेती है जब तक आपका मुठ्धा बनता नहीं है और आप कड़ जाते हैं तो ऐसी का मुठा इधा उदर होता है तो वापस सही नीचे की तरफ भागता है जिससे आपकी पतंग चक्कर लेती है तो इसको कैसे बनाना है क्या लगेगा इसमें यह मैं बता दे रहो पहले तो मैंने पेपर आपको दिखा दिया तो पहले तो यह फिरकी वाला जो कागस है यह दबल करना है पूरा डबल कर लेंगे डबल करने के बाद फिर इसको यहां से डबल करेंगे इसे डबल हो गया उसके बाद फिर से एक पर इसी साइज में डबल करेंगे इसी साइज में आपको डबल करना है उसके बाद फिर आप एक पर इसको डबल करेंगे आप देखिए बहुत पतला हो जाता है बस ये इतना पतला होना चाहिए कि इस लकडी के उपर रखा जा सकी है तो अब आपको लगाना कैसे पतला होगा आप इसको भी कोशिश करें कि एक बार दबा दिया इस तरह से ताकर से दबा दीजे इसको दोड़ा आप दबाने के बार ये बीच में एक कटिंग आजाती है, इस कटिंग को आपको पत्ते के इस जगह पे रखना है, एक दम नीचे रखिएगा, थोड़ा सा एक दो सूथ उपर ले सकते हैं, इस तरह से रखना है, और ये टेप के इस्तिमाल से आपको इसको रोपना है, तो ये देखने में भी अच्छा लगता ह अगर तेड़ा मिठा बना देंगे, तो अच्छा नहीं लगेगा, अब ये देखिए, टेप मैंने का ची है, उसको ऐसे रखा, और ये देखिए, इस तरह से लगाती है, अब ये देखिए, देखने में भी अच्छा लग रहा है, ये आपका फुन्तुरू बन गया है, अब इससे क्या होगा, जो भी आपकी हल्की पतंगी होगी अब देख सकते हैं, आप ये लिप पतं है, जब ये पतंग उनाएंगे, तो इसमें काफी जादा चक्कर आ जाएंगे, और पतंग आपकी बहुत बढ़िया बनेगी, और आप मुंधा भी बना सकते हैं, अगर आप इस तरह से लगा सकते हैं, देखने में भी अच्छा लगता है, और पतंग में काफी चक्कर भी आ जाएंगे, तो क्रेंस ये पूरी वीडियो थी, I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी,